लीजिए सुनिए Vishwambharnath Sharma कौशिक की लिखी कहानी, लगन, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज़ में। मैं भी कुंभ स्नान करने जाऊँगी। चारपाई पर लेटी हुई सोहनलाल की वृद्धा माता ने कहा। वृद्धा की वयस पचपन वर्ष के लगभग थी। इधर एक सप्ताह से बुढ़िया को ज्वर आ रहा था। चारपाई के पास बैठी हुई स्त्रियाँ हंसने लगीं। एक बोली, माँ जी, तुमसे उठा तो जाता नहीं, स्नान करने कैसे जाओगी? जाऊँगी, बुढ़िया ने दृढ़तापूर्वक कहा। सोहनलाल की पत्नी धीमे स्वर में बोली कभी कभी इस तरह बकने लगती हैं। बुखार में बकने लगते हैं, इस समय बुखार अधिक हो गया होगा। स्त्री ने बुढ़िया के माथे पर हाथ रखकर कहा, ऐसा कुछ बुखार भी नहीं है। सोहनलाल की पत्नी ने भी हाथ धरकर देखा। देखकर वो भी बोली, हाँ, कुछ अधिक तो नहीं है, खाली हरारत है। बुढ़िया पुनः बोली, सोहन कहाँ है? सोहन की पत्नी बोली, दवा लेने गए हैं। बुढ़िया बोली, दवा अबा नहीं खाऊँगी, कुंभ जाऊँगी, वहाँ अच्छी हो जाऊँगी। वो स्त्री बोली, माँ जी भला तुमसे जाया जाएगा? वहाँ इतना भीड़ भड़क्का होगा कि आदमी का खड़ा होना कठिन होगा। तुम तो अभी अपने पैरों पर चल भी नहीं सकती। जाऊँगी, बुढ़िया ने मानो पूर्ण निश्चय के साथ कहा। दोनों स्त्रियाँ पुनः हंसी। वो स्त्री बोली, कोई बुखार ऐसा होता है कि थोड़ी हरारत में भी आदमी बकने लगता है। इसी समय सोहनलाल दवा लेकर आ गया। सोहनलाल बोला, तुम तो अम्मा पागलों की सी बातें करती हो। भला तुम कुंभ में जाने लायक हो? उठकर बैठना पड़ेगा, फिर रेल का सफ़र, ये सब तुम्हारे बूते का होगा। वहाँ तक पहुँच जाऊँ, फिर चाहे मर जाऊँ। वहाँ तक पहुँचना ही कठिन है। तुम तो रास्ते में ही रह जाओगे, तुम नहीं जा सकती, उसका ध्यान छोड़ो। जाऊँगी तो ज़रूर। अच्छा जाना, पहले जाने लायक हो जाओ। अभी कुंभ के चार पाँच दिन बाकी हैं, तब तक जाने लायक हो जाओ तो चली जाना। बुढ़िया फिर उसी प्रकार बोली, हाँ जाऊँगी। सोहनलाल ने दवा पिलाई। थोड़ी देर पश्चात बुढ़िया को निद्रा आ गई। शाम को सोहनलाल के परम मित्र ब्रह्मानंद आए। उन्होंने पूछा, माँ का क्या हाल है? हाल वैसा ही है, बुखार तो अभी उतरा नहीं, कुंभ की रट लगाए हैं। क्या बतावें, बेचारी ऐसे बुरे मौके पर बीमार हुई, नहीं मैं उन्हें अवश्य ले जाता। तुम कब जा रहे हो? सोहन ने पूछा। मैं कल जाऊँगा। साथ में कौन कौन जा रहा है? माँ, बुधा, छोटा भाई और पत्नी।
बड़ा बखेड़ा लिए जा रहे हो। क्या कहूँ, प्राण बचते हैं। मुझे तो भाई इन बातों में विश्वास नहीं कि कुंभ नहाने से मोक्ष मिलती है। मेरा तो ये ख्याल है कि पुराने जमाने का सम्मेलन है। पहले रेल वेल तो थी नहीं, जो लोग हर साल सम्मेलन कर लिया करते, इसलिए छह वर्ष और बारह वर्ष बाद वो सम्मेलन होते थे। इस प्रकार देश भर के आदमी परस्पर मिल लेते थे। तुम्हारा ख्याल ठीक है। चलो जरा माताजी को देख लें। चलो, परंतु उनसे न कहना कि कुंभ जा रहे हो, वरना आफत कर देंगे। नहीं, उनसे नहीं कहूँगा। दोनों बुढ़िया के पास पहुँचे। ब्रह्मानंद को देखते ही बुढ़िया बोली, कुंभ कब जाओगे? ब्रह्मानंद बोला, अभी तो कुछ निश्चय नहीं किया है। तुम तो ज़रूर जाओगे। कह नहीं सकता, भीड़ भड़क्का बहुत होगा, इससे तबीयत घबराती है। भीड़ क्या करेगी? हाँ, मैं अकेला जाऊँ, तब तो भीड़ कुछ नहीं कर सकती, पर बाल बच्चों को लेकर जाना तो बड़ी मुसीबत है। जाना चाहिए, फिर मिले ना मिले। सो बात तो नहीं है, ज़िंदगी है तो मिलेंगे क्यों नहीं? ज़िंदगी का क्या भरोसा? तुम्हारी माँ तो ज़रूर जाएगी। देखिए, वो ज़रूर जाएगी, मुझसे उसका वादा है। मैंने भी कहा था मैं ज़रूर चलूँगी। खैर, तुम तो अब जा नहीं सकोगी। बुढ़िया एक दीर्घ निश्वास छोड़कर बोली, जाऊँगी तो ज़रूर। ब्रह्मानंद विस्मित होकर सोहनलाल का मुँह ताकने लगे। सोहनलाल विषाद युक्त मुस्कान के साथ बोले अच्छा जाना, मना कौन करता है, पहले अच्छी तो हो जाओ। थोड़ी देर पश्चात ब्रह्मानंद विदा हुए। चलते समय बुढ़िया बोली, अपनी माँ से कह देना, वो जाए तो मुझे भी साथ ले ले, वो मुझसे कह चुकी है। अच्छी बात है, कह दूँगा। दोनों बाहर आए। ब्रह्मानंद बोले, इनकी बड़ी उत्कट इच्छा है जाने की। हाँ, परंतु जा कैसे सकती हैं, बिल्कुल असंभव है। नहीं जी, जाने का कोई प्रश्न ही नहीं है। अच्छा चलता हूँ, कल दोपहर की गाड़ी से जाऊँगा। वहाँ का हालचाल लिखना। अवश्य। कुंभ के एक दिन पूर्व सोहनलाल की माता ने पूछा कि बेटा, अब कुंभ के कितने दिन रह गए? कल है अम्मा। कल? बुढ़िया चौंक कर बोली। हाँ। ब्रह्मानंद की माँ गई? हाँ, वो तो शायद चली गई। मुझे नहीं ले गई? तुम तो माँ पागलों की सी बातें करती हो, भला तुम जाने लायक हो? मेरा उससे वादा हो चुका था। यदि अच्छी होती तो वादा पूरा हो जाता, ऐसी दशा में कैसे हो सकता है? बुढ़िया मौन हो गई। थोड़ी देर में सोहनलाल ने देखा कि बुढ़िया की आँखों से आँसू बह रहे हैं। सोहनलाल आँसू पहुँचते हुए बोला, तुम व्यर्थ में दुखी होती हो। जो बात अपने बस की नहीं, उसमें आदमी क्या करे? भगवान की इच्छा नहीं है कि तुम जाओ। उसकी इच्छा होती तो तुम्हें बुखार क्यों आ जाता? बुढ़िया ने कोई उत्तर न दिया।
रात के बारह बजे सोहनलाल की पत्नी सोहनलाल को जगाकर बोली, जरा देखो तो अम्मा की दशा ठीक नहीं मालूम होती। सोहनलाल घबरा कर उठे, माता को देखा, उनकी उल्टी सांस चल रही थी। सोहनलाल घबरा गए, बोले, इन्हें नीचे उतार लेना चाहिए। दोनों ने मिलकर भूमि पर कुशासन लगाया, तत्पश्चात बुढ़िया को चारपाई से उतारकर आसन पर लिटा दिया। सोहनलाल बोले, अब इस समय दवा दारू देना तो व्यर्थ है। नहीं, इस समय अब कोई जरूरत नहीं, अब अंत समय है। इतना कहकर सोहनलाल की पत्नी सिसकियां लेकर रोने लगी। सोहनलाल ने भी रोना आरंभ किया। रात के एक बजे के लगभग बुढ़िया के प्राण छूट गए। बुढ़िया की मृत्यु के चार दिन पश्चात सोहनलाल को ब्रह्मानंद का पत्र मिला। पत्र में लिखा था, प्रिय सोहनलाल, हम सब सकुशल हरिद्वार पहुंच गए। कैसे पहुंचे ये न पूछो। जो मुसीबतें उठाई वो हम ही लोग जानते हैं। यहां बड़ी भीड़ है, रास्ता चलना भी एक समस्या हो रही है। खैर, इन बातों का विस्तृत वर्णन मिलने पर बताऊंगा। एक बड़ी विचित्र बात हुई। कुंभ के एक दिन पहले अर्थात तेरह तारीख रात को माताजी ने एक बड़ी अद्भुत बात देखी। सवेरे तीन बजे का समय था। मां सबसे पहले जागी और शौच जाने के लिए दालान में पानी लेने गईं। सहसा उनकी दृष्टि आंगन की ओर गई। आंगन में चांदनी फैली हुई थी। सहसा मां ने देखा कि तुम्हारी माता आंगन में खड़ी हैं। मेरी माता की ओर वो देखकर मुस्कुराई। माताजी चकित होकर बोली, अरे तू कब आई? तुम्हारी माता ने कोई उत्तर न दिया, केवल मुस्कुराकर रह गई। मेरी माताजी आंगन की ओर बढ़ी। उनके बढ़ते ही तुम्हारी माता अदृश्य हो गई। मेरा ख्याल तो ये है कि अम्मा ने स्वप्न देखा होगा, पर वो निश्चयपूर्वक कहती हैं कि उन्होंने ये सब जागृत अवस्था और पूरे होश हवास में देखा। परमात्मा जाने क्या बात है। माताजी की तबीयत कैसी है? अम्मा तुम्हें और बहू को आशीर्वाद कहती हैं। तुम्हारा ब्रह्मानंद। पत्र पढ़ने के पश्चात सोहनलाल पत्नी की ओर देखकर बोले, मां तो शायद एक बजे। पत्नी बोल उठी, हाँ एक बजे प्राण छूटे थे और तीन बजे हरिद्वार में ब्रह्मानंद की मां को दिखाई दी। विस्मयपूर्ण नेत्रों से पत्नी ने पति की ओर तथा पति ने पत्नी की ओर देखा। दोनों मौन थे। अभी आप सुन रहे थे Vishwambharnath Sharma कौशिक की लिखी कहानी लगन, मेरी यानी समीर गोस्वामी की आवाज में।